जिस प्रकार धन की अधिष्ठात्री देवी माता लक्ष्मी जी होती है, ठीक उसी प्रकार से धन के कुबेर माने गए हैं शुक्राचार्य को ज्योतिष में। अब ये शुक्रदेव इतने महत्वपूर्ण ग्रह बन जाते हैं क्योंकि इन्हीं के पास प्यार है, पैसा है और हमारे जीवन में जितना भी सुख और धन की स्थिति है, एकमात्र शुक्राचार्य के माध्यम से ये निर्धारित होता है कि वो कितना और कैसे हमारे पास रहेगा। आज एक शुभ गोचर का आगमन हुआ है। ठीक 18 सितंबर से लेकर के 13 अक्टूबर तक का वो समय रहेगा जहां पर शुक्राचार्य जी महाराज अपने स्वयं के मूल त्रिकोण राशि पर उपस्थित रहेंगे। अब यही शुक्र का जो आधिपत्य है वो आपके अर्थात सिंह राशि के ठीक कैरियर भाव के ये स्वामी बनते हैं। तो कैसे और किस प्रकार से एक बड़ी खुशखबरी का अवसर निकल के सामने आता है, आज इस बात को समझेंगे। तृतीय भाव पर आकर के कौन से कार्य करने को कहते हैं, कौन से कार्य बनेंगे, इस बात को हम समझेंगे। समझिएगा, आपके अपने सिंह राशि के अनुसार ठीक तीसरे भाव पर शुक्र का गोचर हो रहा है और ये इनका मूल त्रिकोण राशि है, अर्थात एक घर होता है इनका दो नंबर जो आपके कैरियर के स्वामी हैं और दूसरा ये इनके स्वयं के अपने मूल त्रिकोण राशि। जहां पर कोई ग्रह यदि प्रवेश कर जाए तो उनके अंदर स्वयं इतना बल और सामर्थ्य आ जाता है कि वो अपने उस घर के सभी के सभी पॉजिटिव रिजल्ट आपको प्रदान करें। क्योंकि ये तीसरे घर पर उपस्थित हैं, ये स्थान होता है आपके पराक्रम का, अर्थात इस समय पर पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा आपके अंदर में। किसी कार्य को कर पाने के लिए वो सामर्थ्य यहाँ पर प्रदान करते हैं शुक्रदेव। कोई नया एग्रीमेंट का अवसर यहाँ पर निकल के आ सकता है, क्योंकि शुक्र को हम धन मानते हैं, तो पैसों से जुड़ा हुआ कोई एग्रीमेंट यहाँ पर हो सकता है। कैसे काम बनेंगे इस उपाय को हम अंतिम में बताएंगे, जरूर सुनिएगा। हाँ, तीसरे घर पर अब यही स्थान है आपके छोटे भाई बहनों का, तो छोटे भाई बहनों के लिए भी आप अच्छा कर पाते हैं और वहां से भी आपको अच्छी अनुभूति निकल के सामने आती है। यही शुक्र का एक शुभ प्रभाव हो गया। अब यदि आप ऑनलाइन संबंधी किसी काम में संलग्न हैं, किसी मीडिया संबंधी काम में हैं, किसी फिल्म इंडस्ट्री में हैं या फिर कोई स्पोर्ट्स से जुड़े हुए कार्यों में संलग्न हैं, तो शुक्र इस स्थान पर इस तीसरे घर के मालिक हैं और यही संपन्न स्थिति पर हैं, अर्थात इन सभी क्षेत्रों में एक नए विशेषता को संपन्न कराता है, एक नए कार्य को संपन्न कराता है। तीसरा घर ही हमारे सोशल मीडिया को प्रदर्शित करता है। अब शुक्र को स्वयं हम लग्जरी लाइफ का कारक माना गया है, शुक्र स्वयं फिल्म इंडस्ट्री के कारक माने गए हैं। जब भी हमको किसी चीज को प्रमोट करना है, जो सुंदर दिखाना है, वहां पर यह शुक्र का रोल सबसे महत्वपूर्ण होता है। और इस समय पर यह शुक्र जब तृतीय भाव पर रहेंगे, अर्थात इन सभी कार्यों में, चाहे वो सोशल मीडिया का काम हो या फिर ऑनलाइन संबंधी काम हो या फिर स्पोर्ट्स से जुड़े काम हो, उन सब कार्यों में हमें सफलता देखने को मिलेगी।
अब यही स्थान जहां पर से इनका प्रभाव पड़ा है, ठीक सामने होता है भाग्य का घर, अर्थात किस्मत के घर पर शुक्र का प्रकाश पड़ना। भाई इतना महत्वपूर्ण क्यों है शुक्र की सातवीं दृष्टि, ध्यान दीजिएगा। यूं तो सभी ग्रहों के पास सातवीं दृष्टि मौजूद होती है, लेकिन शुक्र की सातवीं दृष्टि उन सभी में अत्यधिक महत्वपूर्ण है। कारण इसका क्या है, जो आपके भाग्य भाव पर पड़ रहा है। एक बार भगवान नारायण वामन का रूप धारण करते हैं और पहुंच जाते हैं राजा बलि के उस कार्य में जहां पर यज्ञ का कार्य पूर्ण हो रहा हो। वहां पर पहुंच करके तीन पग पृथ्वी मांगते हैं राजा बलि से। राजा बलि देने को तैयार हो जाते हैं, लेकिन उसी समय पर जो राजा बलि के जो गुरु थे अर्थात शुक्राचार्य जी थे, उन्होंने उन्हें रोक दिया और कहा कि मत दो, इनका छल है। लेकिन राजा बलि नहीं माने और संकल्प पात्र लेकर के जल की धारा प्रवाह करने लगे, मंत्र चलता रहा। तभी इस शुक्रदेव ने अपने आंखों को उस पात्र पर गड़ा दिया ताकि वहां से जल का प्रवाह रुक जाए और संकल्प खंडित हो जाए। लेकिन तभी नारायण ने देख लिया और उसी वामन रूपधारी भगवान ने एक सुई का नोक लेकर के इस शुक्राचार्य के आंखों पर चुभा दिया, जिससे इनके एक आंख नहीं रहे। प्रभावतः इन्होंने कहा कि हे प्रभु, आपने मेरे एक आंख तो नहीं रखे, अब मैं क्या करूंगा। भगवान ने कहा कि तुम ज्योतिष जगत में एक ऐसे ग्रह बनोगे जो धन के कारक, जीवन में प्रसन्नता के कारक तुमको माना जाएगा और तुम्हारी एक दृष्टि जहां पर पड़ेगी, जिस स्थान पर पड़ेगी, वो स्थान सदैव पवित्र हो जाएगा। उस स्थान पर भी आर्थिक प्रगति और सदैव सौंदर्य कायम हो जाएगा। उसी हिसाब से ये आपके ठीक भाग्य भाव को देख रहे हैं सातवीं दृष्टि से। भाग्य अर्थात इस समय पर प्रबल हो गया। पिताजी से जुड़े हुए कोई कार्य यहाँ पर निकल के सामने आते हैं। क्योंकि शुक्र पैसा है तो पिताजी के माध्यम से कोई धन का आगमन हो हो पाता है। उच्चाधिकारियों से इस समय पर सपोर्ट मिल पाता है। जहां पर आप कार्य करते हैं वहां भी वातावरण काफी सुखद और अनुकूल यहाँ पर रह पाता है, क्योंकि शुक्र की दृष्टि पड़ रही है ठीक आपके भाग्य, आपके किस्मत के भाव पर। जो विद्यार्थी हैं, कॉम्पिटिशन एग्जाम दिला रहे हैं या अपनी शिक्षा में उन्नति चाहते हैं, उनके लिए शुक्र का यह ट्रांजिट, शुक्र का यह गोचर एक अत्यंत महत्वपूर्ण गोचर निकल करके सामने आएगा। अब भाई इनका एक संबंध बनता है आपके कैरियर से। क्यों? क्योंकि ये आपके कैरियर भाव के ही तो स्वामी बनते हैं और कैरियर भाव के स्वामी का मूल त्रिकोण राशि पर आना अर्थात कार्य क्षेत्र में भी एक नए तरक्की का अवसर प्राप्त होता है। इसके पहले क्या हुआ था, शुक्रदेव केतु के संग बैठे थे और इस साथ ही साथ यहाँ पर नीच राशि पर भी उपस्थित है। छह नंबर की राशि इनकी नीच की राशि मानी गई है। अब ये अपने मूल त्रिकोण राशि पर आए हैं। कैरियर में भी एक नई प्रसन्नता, नई जागरूकता मिल सकती है। कहीं से कोई अच्छा खबर मिल सकता है कैरियर को लेकर के। आपके कार्य क्षेत्र में एक नई उन्नति मिल सकती है, चाहे आप बिजनेस कर रहे हो या फिर नौकरी कर रहे हो। किसी कारण से भी यदि मन अशांत है अपने कार्य क्षेत्र को लेकर के, होता है कभी-कभी हमने अपना हंड्रेड परसेंट दिया लेकिन हमको प्रमाण नहीं मिल पाया, हमने अपना सब कुछ किया लेकिन सामने वाले से सुनने को मिला कि आपने किया ही क्या। तो यहाँ पर कम से कम शुक्र एक अच्छे पोजीशन पर है, अर्थात कैरियर का भी एक शुभ प्रतिफल ये शुक्राचार्य जी निकाल करके आपको दे पाते हैं।
अब प्रश्न उठता है कि कैसे इस शुक्र के इस प्रभाव को कायम रखा जाए और कैसे इसके इस प्रभाव को कैसे और अधिक बढ़ोतरी पर रखा जाए, इस बात को समझिएगा। तीसरे घर पर शुक्र है। शुक्र का ये स्थान जो है, तीसरा घर हम राइटिंग मानते हैं, अर्थात कोई भी लेखन संबंधी काम करते हैं, यही हमारा तृतीय भाव होता है। तो शुक्र पैसा है, तो इसलिए पैसों से जुड़े हुए कोई आप इवेंट चाहते हैं अपने जीवन में, मान लीजिए कहीं से मुझे धन का आगमन होना है, मान लीजिए कि कोई पारिवारिक कोई समस्या है, तो शुक्र को एक, एक समाधान के रूप में आप इसे ले सकते हैं। तो अपने जो ड्रीम है आपके अंदर, उसको आप एक पेपर पर लिख सकते हैं और उसके माध्यम से, क्योंकि तीसरे भाव को यूज किया आपने और शुक्र जो कि पैसा है, तो पैसों की जो आपको आवश्यकता है उसको एक पेपर पर आप लिख सकते हैं। और जब तक ये गोचर रहा तब तक रेगुलर आप इसे लिख करके उसकी अनुभूति ले सकते हैं। विश्वास कीजिए, तीसरे भाव पर शुक्र बैठे आपके लेखन को स्वीकार करेंगे, आप जो लिखेंगे वो, वो कार्य आपका संपन्न हो पाता है। तो ये एक उपाय कर सकते हैं। आपके छोटे भाई बहने बहनों के लिए कोई विशेष करना होगा तो तीसरे भाव से संबंधित आप उन, है शुक्राचार्य जी, तो उनके लिए कोई विशेष कर पाते हैं, उनके जीवन को आप उजागर कर पाते हैं। इसका मतलब आपका थर्ड हाउस मजबूत होगा, जहां पर वीनस बैठे हैं, अर्थात धन का आगमन, खुशहाली वहां पर निकल करके सामने आती है। तीसरा घर हमारे पड़ोसियों का होता है, तो इस कारण से इस समय पर जो आपके आसपास जो पड़ोसी गण हैं, तो उनके संग आपके रिलेशन बहुत मधुर होने चाहिए। एक अच्छा मजबूत रिलेशन आप बना पाते हैं अपने पड़ोसियों से इस समय पर, तो ये शुक्र आपका एनर्जिक रहेगा और सदैव के लिए ये आपके लिए धनदायक स्थिति को कायम करते हुए कैरियर में भी उच्च सफलता को प्रदान करा जाता है। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।